Kashmir में शांति बहाली को लेकर जम्मू Kashmir गया सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल आज शांति बहाली के रास्ते तलाशने के लिए बातचीत का दौर जारी रखेगा। डेलीगेशन आज जम्मू जा सकता है। इससे पहले गृहमंत्री राजनाथ सिंह की अगुवाई में सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल रविवार को श्रीनगर पहुंचा। प्रतिनिधिमंडल ने शेर Kashmir कॉन्फ्रेंस सेंटर में अलग अलग पार्टियों के नेताओं से मुलाकात की। Kashmir में अमन बहाली का रास्ता ढूंढने गए सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल के नेताओं से मिलने से अलगाववादियों ने मना कर दिया। हुर्रियत नेता सैयद अली शाह गिलानी और मीरवाइज उमर फारूक ने इन नेताओं से मुलाकात नहीं की। प्रतिनिधिमंडल में शामिल लेफ्ट, जेडीयू और AIMIM नेता ओवैसी ने जेल में बंद अलगाववादी नेता यासीन मलिक से मुलाकात की। Kashmir में सर्वदलीय प्रतिनिधि मंडल में शामिल केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान ने कहा है कि यहां लोगों से काफी सौहार्दपूर्ण तरीके से मुलाकात हुई और लोगों ने Kashmir में शांति बहाली के विषय में काफी सुझाव दिए। वहीं AIMIM अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि कई लोग ऑल India party delegation से मुलाकात नहीं करना चाहते हैं।
नहीं, बहुत बढ़िया। हम लोगों का जो पर्पस था कि जो मासेस से मिलना और Kashmir में जो हर तबके के लोग हैं, चाहे सोशल हो, चाहे मीडिया के हों, या चाहे स्टूडेंट्स हों, या चाहे और भी तबके के हों, पॉलिटिकल पार्टीज के हों, तो सब लोगों से मुलाकात हुई और बहुत ही फ्रूटफुल तरीके से सब लोगों ने जो है अपना सजेशन दिया।
तीनों ने मुझसे कहा कि उन्होंने एक मुश्तरका मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला लिया है कि वो इस All party delegation के किसी भी रुकन से नहीं बात करेंगे। और उन्होंने कहा है कि यहाँ पर जो वायलेंस हुआ, यहाँ पर जो हालात चल रहे हैं, इसीलिए उन्होंने फ़ैसला लिया है।
अब Kashmir में भीड़ को नियंत्रित करने के लिए पैलेट गन की जगह पावर सेल्स का इस्तेमाल किया जाएगा। गृह मंत्रालय ने हिंसक भीड़ को काबू करने के लिए लाल मिर्च वाले पावर शेल के इस्तेमाल को मंजूरी दे दी है। पावर सेल का असर ऐसा होगा जिससे आने वाले प्रदर्शनकारी चंद मिनट के लिए अपनी सुध बुध खो देंगे। ऐसे में उन्हें हिरासत में लेना आसान हो जाएगा। लखनऊ के Indian Institute of Technology Research में करीब एक साल से पावर सेल की टेस्टिंग चल रही थी। इसके लिए केंद्र सरकार की एक्सपर्ट टीम इसकी टेस्टिंग की जानकारी ले रही थी। केंद्रीय गृह मंत्रालय की एक एक्सपर्ट कमेटी ने पावर शेल्स का डेमोन्स्ट्रेशन भी लिया था। हालांकि पैलेट गन पूरी तरह बंद नहीं हुई, जरूरत पड़ने पर इसका इस्तेमाल भी किया जा सकता है।
चीन के हांगझाऊ शहर में चल रहे G20 शिखर सम्मेलन का आज दूसरा और आखिरी दिन है। आज पीएम नरेंद्र मोदी ब्रिटेन की पीएम थेरेसा और अर्जेंटीना के राष्ट्रपति मैरिसियो मैक्री से मुलाकात करेंगे। G20 summit के समापन के बाद आज ही पीएम स्वदेश लौटेंगे। इससे पहले रविवार को G20 शिखर सम्मेलन के पहले दिन पीएम मोदी ने अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा, चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग, सऊदी अरब के deputy crown prince Mohammed bin Salman समेत दुनिया के दूसरे बड़े नेताओं से मुलाकात की। सभी देशों के राष्ट्राध्यक्षों ने ग्रुप फोटो भी खिंचवाई। G20 summit से पहले पीएम मोदी ने चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग और ऑस्ट्रेलिया के पीएम मैकलम टर्नबुल से मुलाकात की। चीन के राष्ट्रपति जिनपिंग से मुलाकात में मोदी ने पीओके से गुजरने वाले चाइना पाकिस्तान कॉरिडोर का मुद्दा उठाया। इसके अलावा न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप्स यानी NSG में भारत की सदस्यता और आतंकवाद के मुद्दे पर भी चर्चा हुई। पीएम मोदी ने कहा है कि आतंकवाद फैलाने वालों की पहचान होनी चाहिए। 3 महीने के भीतर दोनों नेताओं की ये दूसरी मुलाकात थी। इससे पहले जून में उन्होंने ताशकंद में शंघाई सहयोग संगठन की बैठक के बाद मुलाकात की थी।
India is honored to serve as a chairperson of BRICS this year. Building responsive, inclusive and collective solutions is the theme India has chosen the BRICS this year. This is also mirrored in the central priorities at the G20 summit.
आम आदमी के सरोकारों और सादगी का दम भरने वाले दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने एक साल में 58 लाख रुपए का नाश्ते में खर्च कर डाले हैं। चौंकाने वाला ये खुलासा RTI के जरिए हुआ है कि 14 फरवरी 2015 से जुलाई 2016 के बीच सीएम केजरीवाल और डिप्टी सीएम सिसोदिया के दफ्तर में एक साल में चाय नाश्ते पर 58 लाख खर्च किए गए। जानकारी के मुताबिक सीएम केजरीवाल के दफ्तर ने 22,000 42,320 रुपए चाय समोसे पर खर्च किए। सीएम के कैंप ऑफिस में नाश्ते पर 24,86,921 रुपए खर्च किए गए। इस तरह सीएम केजरीवाल के दफ्तर ने कुल 47 लाख रुपए चाय नाश्ते पर खर्च किए। वहीं डिप्टी सीएम सिसोदिया के ऑफिस ने 11.5 लाख रुपए खर्च किए। इसमें डिप्टी सीएम के दफ्तर ने 5.62 लाख और कैंप ऑफिस ने 5.66 लाख रुपए नाश्ते पर खर्च किए। साथ ही दिल्ली के 5 मंत्रियों के दफ्तर में चाय नाश्ते का खर्च भी जोड़ दिया जाए तो 1 करोड़ से ऊपर बैठेगा।
आरटीआई एक्टिविस्ट और एडवोकेट विवेक गर्ग ने केजरीवाल सरकार पर कई सवाल उठाए हैं। विवेक गर्ग का आरोप है कि उनकी कई आरटीआई को दिल्ली सरकार दावा कर रही है और दिल्ली सरकार के हर एमएलए के दफ्तर पर आए खर्चों का सच सामने आना चाहिए। सवाल ये भी उठ रहे हैं कि अगर दिल्ली के सीएम सिर्फ और डिप्टी सीएम के दफ्तर में चाय कॉफी का खर्च लाखों में है तो दिल्ली सरकार ने कितने पैसे लुटाए होंगे।
उसमें से एक छोटा सा उदाहरण है और ये सिर्फ एक डिपार्टमेंट ने हमें अभी आरटीआई में उनके खर्चे का ब्यौरा दिया है, बाकी अभी सारे डिपार्टमेंटों से ब्यौरा आना तो बाकी है, क्योंकि बहुत सारी आरटीआई हमारी दबाई भी जा रही है दिल्ली सरकार में। जब 1 करोड़ की चाय मुख्यमंत्री और उनके मंत्री पी जा रहे हैं, तो अगर सारे डिपार्टमेंट का जब ये जवाब आएगा तो आप अंदाजा लगा सकते हैं जनता के पैसे का कितना दुरुपयोग हो रहा है। तो ये एक बहुत बड़ा घोटाला हो रहा है और इस पे भी जांच होनी चाहिए और हम एंटी करप्शन ब्रांच से मांग करेंगे कि इस विषय पर जांच करी जाए। सीएम का तकरीबन जो खर्चा है उनका कैंप ऑफिस और मेन ऑफिस का तकरीबन 47 लाख रुपए, वो भी एक बड़ा चौंकाने वाला है कि एक तरफ मुख्यमंत्री के पास तो कोई डिपार्टमेंट ही नहीं है, मुख्यमंत्री विदाउट पावर है एक तरह से दिल्ली में, ये पहले मुख्यमंत्री है जिनके पास कोई डिपार्टमेंट ही नहीं है और उसके बावजूद सबसे ज्यादा इनका खर्चा। और इनके जो पार्टी की मीटिंग्स होती हैं, जो हम लोगों को जिस हिसाब से देखने पे लगता है, यानी पार्टी की मीटिंग जो भी इनके यहाँ ऑफिस में घर पे हो रही है उसका भी सारा खर्चा ये सरकारी जेब से दे रहे हैं। वो एक और बड़ा चौंकाने वाला तथ्य है। जैसे अब इनके जो संदीप कुमार मंत्री पकड़े गए हैं, 10 लाख रुपए करीब उनका भी चाय का खर्चा है। तो ऐसे मंत्री जिस हिसाब से जनता के पैसे का दुरुपयोग कर रहे हैं, ये एक बड़ा जांच का विषय है। और इन लोगों को जिस हिसाब से एक एक चीज में, एक एक फाइल में इनके घोटाले निकल रहे हैं, मुझे पूरी उम्मीद है कि ये सारे 67 के 67 लोग बहुत जल्दी तिहाड़ में होंगे।
रेप के मामले में गिरफ्तार केजरीवाल के पूर्व मंत्री संदीप कुमार को एक दिन की पुलिस रिमांड पर भेजा गया। दिल्ली पुलिस ने 14 दिन की कस्टडी की मांग की थी। इससे पहले पुलिस ने संदीप कुमार से 12 घंटे तक पूछताछ की। पुलिस ने संदीप कुमार से महिला के वीडियो और तस्वीरों को लेकर सवाल पूछे, लेकिन संदीप कुमार ने महिला के आरोपों से इनकार किया है। संदीप के मुताबिक उनकी छवि बिगाड़ने के लिए ये राजनीतिक साजिश है। संदीप ने यह भी दावा किया है कि वीडियो में वो नहीं है और वीडियो की फॉरेंसिक जांच कराई जानी चाहिए। आशुतोष के विवादित बयान को लेकर कांग्रेस और बीजेपी दोनों ने सीएम केजरीवाल से सवाल पूछे हैं। कांग्रेस ने कहा है कि केजरीवाल को यह साफ करना चाहिए कि वो आशुतोष पर क्या कार्रवाई कर रही है और वहीं दिल्ली विधानसभा में विपक्ष के नेता विजेंद्र गुप्ता ने संदीप कुमार के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की है।
ये गिरफ्तारी तो उसी दिन हो जानी चाहिए थी जिस दिन सीडी सामने आई, क्योंकि उसमें साफ प्रतीत हो रहा था कि संदीप कुमार ने खुद वो सीडी बनाई है। और वो सीडी क्या है, वो तो एक अननेचुरल सेक्स और ब्लू फिल्म का एक जीता जागता सबूत पेश किया है दिल्ली सरकार के आम आदमी पार्टी के मंत्री ने।
तो इसलिए <clears throat> मात्र सस्पेंड करने की जो आम आदमी पार्टी ने एक नौटंकी की थी उसका पर्दाफाश हो गया और जितना सरलता से और सहजता से इस मामले को लिया था आम आदमी पार्टी, इससे कई गुना ज़्यादा बड़ा ये मामला है।
एक बहुत ही शर्मनाक है कि आप पार्टी जो बड़े उसूलों की बात करके आई थी, उसका असली चाल चरित्र और चेहरा जनता के सामने आ चुका है। गरीबी रेखा के कार्ड के एवज में रेप, इससे शर्मनाक और घिनौनी हरकत कुछ हो नहीं सकती। और उससे भी ज्यादा शर्मनाक है कि इन्हीं की पार्टी के बड़े नेता आशुतोष संदीप कुमार को बचाते हुए राष्ट्रपिता तक का अपमान कर देते हैं। केजरीवाल को जवाब देना होगा कि आखिर वो आशुतोष पे क्या एक्शन ले रहे हैं और साथ ही संदीप कुमार को कड़ी सजा होनी चाहिए।
दिल्ली पुलिस ने केजरीवाल सरकार के पूर्व मंत्री संदीप कुमार के घर की तलाशी ली है। पुलिस की टीम ने सुल्तानपुरी के एफ ब्लॉक में संदीप कुमार के घर की तलाशी ली। एफ ब्लॉक में इस घर में संदीप कुमार अकेले रहते थे। पुलिस को आशंका है कि संदीप ने इसी घर में महिला के साथ वीडियो बनाया था और पुलिस ने पास के घर के ग्राउंड फ्लोर के कमरे की चाबियां थी, लेकिन बाहर से ऊपर की सीढ़ियों का लॉक खुलने की वजह से पुलिस ऊपर के कमरों में नहीं जा पाई। वहीं सुल्तानपुरी में नाराज लोगों ने सुल्तानपुरी में विरोध प्रदर्शन भी किया। आज गुरुओं के सम्मान का दिन शिक्षक दिवस है। देश भर में अपनी शिक्षा से अलग राह दिखाने वाले 346 शिक्षकों को आज सम्मानित किया जाएगा। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी आज राष्ट्रपति भवन में शिक्षकों को सम्मानित करेंगे। स्कूली शिक्षा में साल 2015 के दौरान उल्लेखनीय योगदान के लिए विभिन्न श्रेणियों में कुल 346 शिक्षकों का चयन किया गया है, जिन शिक्षकों को सम्मानित किया जाएगा। इसमें उत्तर प्रदेश के 30 शिक्षक हैं। इसी तरह बिहार से प्राथमिक स्कूलों के 5 और माध्यमिक स्कूलों के 3 शिक्षकों को सम्मानित किया जाएगा। उत्तराखंड के 4 प्राथमिक और 3 माध्यमिक तथा पश्चिम बंगाल के 15 प्राथमिक और 7 माध्यमिक शिक्षकों को शामिल किया गया है। बिहार में टॉपर स्कैम के बाद एक और स्कैम सामने आया है। बिहार राज्य खेल प्राधिकरण ने बिना मेडल जीते ही खिलाड़ियों को विजेता बनाकर सम्मानित कर दिया। मामला सामने आने के बाद खेल प्राधिकरण के अधिकारियों और कर्मचारियों की भूमिकाओं पर सवाल खड़े हो गए हैं। बिहार राज्य खेल प्राधिकरण ने नेशनल पारा एथलेटिक्स में बिना मेडल जीते 6 दिव्यांग खिलाड़ियों को खेल सम्मान से नवाज दिया। खबर है कि इसकी जानकारी खेल सम्मान समारोह से पहले ही खेल प्राधिकरण के अधिकारियों को मिल गई थी, लेकिन मामले को दबाया गया। मामला सामने आने के बाद बिहार राज्य खेल प्राधिकरण इस मामले की जांच की बात कर रहा है। इस बार पहली बार ऐसा हुआ है कि विजेताओं की सूची वेबसाइट पर जारी की गई है। वेबसाइट पर सूची जारी होने के बाद घोटाले की बात सामने आई है।
बिहार राज्य खेल प्राधिकरण ने मेरे द्वारा तुरंत उसी समय स्थगनादेश उस पर किया गया। मौखिक रूप से मैंने बैंक के अधिकारी को कह दिया कि ये इस नाम के चेकों का भुगतान नहीं किया जाना है। अब हम पूर्ण सत्यापन करेंगे और उस सत्यापन के पश्चात जो भी कानूनी कार्रवाई है, जिसके भी विरुद्ध वो बनती है, हम उसमें कानूनी कार्रवाई करेंगे और सख्त कार्रवाई करेंगे।
इसकी जांच तहकीकात होनी चाहिए, गहराई से होनी चाहिए, नहीं तो बिहार के साथ में जो हो रहा है, खेल के साथ खिलवाड़ प्रतिभाओं के विकास में बाधक बना हुआ है। इसकी जांच होगी तभी पता चलेगा खिलाड़ी दोषी हैं, खेल संघ के अधिकारी दोषी हैं कि विभाग दोषी है, खेल विभाग।
आज से टेलीकॉम इंडस्ट्री में एक बड़ी क्रांति आने वाली है। आज से रिलायंस जियो पूरे देश में लॉन्च होने जा रहा है। रिलायंस जियो की प्रीपेड सर्विस ने वॉइस कॉल को पूरी तरह से फ्री कर दिया है। टेलीकॉम सेक्टर में एक बड़ी लड़ाई का आगाज कर दिया है, जिसमें सबसे ज्यादा फायदे में अगर कोई होगा तो वो है कंज्यूमर। रिलायंस जियो के welcome offer में सभी सर्विस 31 दिसंबर तक फ्री होगी। रिलायंस जियो की सभी वॉइस कॉल फ्री होगी, सभी SMS मुफ्त होंगे। 50 रुपए में 1 GB data मिलेगा। साथ ही नाइट डेटा को फ्री कर दिया गया है। मुकेश अंबानी ने दुनिया की सबसे सस्ती डेटा सर्विस देने का दावा किया। दिवाली, होली, न्यू ईयर में मैसेज भेजने का कोई अलग चार्ज नहीं होगा। इसके अलावा स्टूडेंट्स को 25% डेटा अतिरिक्त मिलेगा। बीएसएनएल 9 सितंबर से अनलिमिटेड ब्रॉडबैंड प्लान की घोषणा करेगा। अनलिमिटेड ब्रॉडबैंड 249 प्लान में अगर वो उपभोक्ता एक महीने में 300 GB data download करेंगे तो इसका टैरिफ 1 रुपए प्रति जीबी आएगा। रिलायंस जियो के 50 रुपए प्रति जीबी डेटा ऑफर का मुकाबला करने के लिए बीएसएनएल जल्द इस प्लान का ऐलान करेगा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव आज गाजियाबाद में आला अल हजरत हाउस का उद्घाटन करेंगे। करीब 40 करोड़ की लागत से तैयार हुए आला हजरत हाउस को आज हाजियों के लिए खोल दिया जाएगा। साल 2005 में मुलायम सिंह यादव ने आला हजरत हाउस की नींव रखी थी और ये कैबिनेट मंत्री आजम खां का ड्रीम प्रोजेक्ट है। खास बात यह है कि हज हाउस में एक साथ करीब 2000 हज यात्री ठहर सकते हैं। सीएम के दौरे को देखते हुए सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। दूसरी ओर हज हाउस का विरोध भी जारी है। हिंडन नदी के किनारे बने इस हज हाउस में एनजीटी में याचिका भी दाखिल की गई है, जिस पर अक्टूबर में सुनवाई होगी।
पूरे जोन से फोर्स की डिमांड की गई है यहाँ पे, और वो जो पूरा रूट है और उसके अलावा वहाँ पे जो जनसभा का जो क्षेत्र है वहाँ और पूरे एरिया में क्षेत्र एरिया डोमिनेशन के लिए फोर्स की पर्याप्त व्यवस्था की गई है।
हिंडन के पास हज हाउस बनेगा। भारतीय जनता पार्टी ने तब भी विरोध किया था। हम लोगों ने आंदोलन किए, धरने किए, प्रदर्शन किए और हम लोग जेल भी गए इस पर और पुलिस ने भी पकड़ा हमको। हम शुरू से इस बात के खिलाफ हैं कि एक वर्ग को इतनी मदद नहीं देनी चाहिए, सब वर्गों के लिए काम करना चाहिए। सरकार है तो सबके लिए, अकेले के।
बीएसपी अध्यक्ष मायावती ने रविवार को उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद में रैली की। संगम नगरी में मायावती ने समाजवादी पार्टी, बीजेपी और कांग्रेस पर निशाना साधा। मायावती ने कहा कि पीएम प्राइवेट कंपनियों को प्रचार कर रहे हैं और किसान भूखे मर रहे हैं। बीएसपी अध्यक्ष ने केंद्र की मोदी सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाया और कहा कि मोदी सरकार ने 2014 में किए गए किसी वादे को पूरा नहीं किया। मायावती ने कहा है कि यूपी में अगली सरकार बहुजन समाज पार्टी बनाएगी। बीएसपी अध्यक्ष ने कहा है कि बीएसपी की सरकार बनने पर ही यूपी में अच्छे दिन आएंगे।
अब तो केंद्र में इस पार्टी की सरकार के व देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने अपनी सरकारी कंपनियों को भी दरकिनार करके अब यहाँ बड़े बड़े पूंजीपतियों व धन्ना सेठों की प्राइवेट कंपनियों के प्रोडक्ट को ही बढ़ावा देने के लिए ही मीडिया तक में खुलकर अपना विज्ञापन देना शुरू कर दिया है। अब इनके विज्ञापन भी आने लगे हैं।
यूपी फतेह के लिए कांग्रेस एड़ी चोटी का जोर लगा रही है। यूपी के चंदौली में कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष राज बब्बर ने मंच पर ही एक कार्यकर्ता की क्लास लगा दी। राज बब्बर 27 साल यूपी बेहाल जन संदेश यात्रा के दौरान रविवार को चंदौली पहुंचे थे। राज बब्बर मंच से भाषण दे रहे थे। इसी दौरान कांग्रेस कार्यकर्ता ने राज बब्बर को इशारों में कुछ समझाने की कोशिश की। इससे नाराज बब्बर भड़क गए और मंच पर ही कार्यकर्ता को जमकर फटकार लगा दी। हालांकि बाद में राज बब्बर ने कहा कि ये उनका गुस्सा नहीं, उनकी वेदना है।
मुझे बताओ हिंदू वो है जो हे राम कहता है। मुझे बताओ हिंदू वो है। आप कर रहे हैं, हाथ उठा रहे हैं। आप, मैं आपसे पूछना चाहता हूं साथियों, ये मेरा गुस्सा नहीं, ये मेरी वेदना है, ये मेरी व्यथा है। मैं चाहता हूं ये नौजवान गंभीरता से सोचने का काम करे कि गंभीर।
फिरोजाबाद के शिकोहाबाद तहसील के डिवायची गांव में 8 साल से एक सरकारी पानी टंकी एक निजी नेता के जागीर बनी हुई है। गांव वालों का आरोप है कि 8 साल पहले पानी की टंकी बनाई गई थी, लेकिन इस टंकी से 6 महीने भी लोगों को पानी नहीं मिल पाया और एसपी नेता राजीव यादव ने टंकी पर कब्जा कर लिया। गांव वालों का आरोप है कि राजीव टंकी के पानी की सप्लाई जबरन अपने 2 कारखानों और निजी स्कूलों में करते हैं।
गोरखपुर में रविवार को रिजर्व पुलिस लाइन में दंगा नियंत्रण करने को लेकर एक ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाया गया। एसएसपी की अगुवाई में दंगा कंट्रोल करने में इस्तेमाल किए जाने वाली चीजों, रिपीटर, आंसू गैस के गोले दागने की प्रैक्टिस की गई, लेकिन इस ट्रेनिंग के दौरान कई दारोगा और सिपाही फेल साबित हुए। कई दारोगा रिपीटर को बोल्ट ही नहीं कर पा रहे थे। कई थानेदारों को इस बंदूक को चलाने का तरीका तक नहीं पता था। कई पुलिस वाले आंसू गैस के गोले फेंकने में भी नाकाम साबित हुए। एसएसपी ने फिसड्डी साबित हुए इन पुलिस वालों की जमकर क्लास लगाई। दंगा नियंत्रण ट्रेनिंग में फेल हुए दारोगा और सिपाहियों को दोबारा हथियार चलाने के लिए ट्रेनिंग दी जाएगी। यूपी में दंगाइयों से निपटने के लिए पुलिस टेजर गन का इस्तेमाल किया जाएगा। इसका लाइव डेमो खुद यूपी के डीजीपी जावेद अहमद ने किया। लखनऊ में यूपी पुलिस के हेडक्वार्टर्स में टेजर गन का टेस्ट किया गया। डीजीपी जावेद अहमद ने टेजर गन को खुद पर आजमाया। टेजर गन की गोली से जोर का झटका लगता है, जिस पर इस्तेमाल किया जाता है उस शख्स का शरीर कुछ देर के लिए काम करना बंद कर देता है। उत्तर प्रदेश में प्राइमरी स्कूलों की बदहाली को बदलने के लिए संभल के एसडीएम संजीव कुमार ने अनूठी पहल की। एसडीएम संजय कुमार प्रशासनिक कार्यों के साथ अब बच्चों को भी पढ़ाते हैं। छत्तीसगढ़ देश में भ्रष्टाचार की जांच नहीं करने के मामले में सबसे आगे। केंद्र सरकार की ओर से जारी साल 2015 की रिपोर्ट में इसका खुलासा हुआ है। पंजाब के होशियारपुर में एक कबाड़ की दुकान में जबरदस्त ब्लास्ट होने से 2 लोगों की मौत हो गई, जबकि 3 लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। हरियाणा के पुलिस गुरुग्राम में लड़कियों से छेड़छाड़ करने वालों के खिलाफ ऑपरेशन रोमियो चलाकर कार्रवाई की। गुरुग्राम के एमजी रोड पर यह कार्रवाई हुई। मध्य प्रदेश के दतिया जिला अस्पताल में बीमार सिस्टम की वजह से लोगों को खासी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। हालात ये है कि अस्पताल में दवाओं से लेकर सिरिंज तक की भारी कमी है। वाराणसी में एक नया विश्व कीर्तिमान बन गया है। यहां लोगों ने मानव श्रृंखला बनाकर 7.5 किलोमीटर तक तिरंगा लहराया।
आरबीआई के सबसे चर्चित गवर्नर रघुराम राजन के कार्यकाल का रविवार को आखिरी दिन था। आधिकारिक तौर पर वो नए गवर्नर उर्जित पटेल को 6 सितंबर को कार्यभार सौंपेंगे। एसबीआई अपने 5 सहयोगी बैंकों समेत भारतीय महिला बैंक के साथ मर्जर की प्रक्रिया की शुरुआत अक्टूबर के अंत से करेगी। एसबीआई के मुताबिक अगले साल मार्च तक मर्जर की सारी प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। दुनिया भर के गरीबों को एक मां की तरह पावर प्लांट बांटने वाली मदर टेरेसा अब संत कहलाएंगी। वेटिकन में पोप रविवार को उन्हें संत का दर्जा दिया गया। संत बनने के बाद अब मदर टेरेसा को संत मदर टेरेसा ऑफ कोलकाता के नाम से जाना जाएगा। मदर टेरेसा को संत की उपाधि उनकी 19वीं पुण्यतिथि के एक दिन पहले दी गई। इस मौके पर वेटिकन में 13 देशों के राष्ट्राध्यक्ष और करीब 1 लाख लोग मौजूद रहे। वेटिकन सिटी स्क्वायर में मदर टेरेसा के सैकड़ों अनुयायी तिरंगा लेकर पहुंचे। भारतीय विदेश मंत्री सुषमा स्वराज, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल भी इस मौके पर मौजूद रहे। भारत रत्न और नोबेल पुरस्कार सम्मानित टेरेसा पहली महिला है जिन्हें संत का दर्जा दिया गया है। आज गणेश चतुर्थी का त्योहार मनाया जा रहा है। भक्तों की जिंदगी के सभी विघ्न दूर करने के लिए मूसक पर सवार होकर गणपति बप्पा हर साल चतुर्थी के दिन खुशियों की सौगात लेकर आते हैं। मुंबई में रविवार देर रात तक लोग ढोल नगाड़ों के साथ गणपति बप्पा को अपने घरों और पंडालों में जाते नजर आए। लालबाग, भायखला समेत कई इलाके रोशनी से सजे नजर आए। लोगों में खासा उत्साह देखा जा रहा था। आधे फुट से लेकर 7 फुट तक के गणपति नजर आ रहे थे।